ठहर बाल गोपाल कन्हैया राहुल राजा भैया भैया, कैसे धाऊं पाऊँ तुझको हार गई मैं दैया। सहित दूध प्रस्तुत है बेटा, दुग्ध फैन सी शैया, तू ही एक खिवैया मेरी पड़ी भंवर में नैया। आ मेरी गोद में आजा मैं हूँ दुखिया मैया, मैया है तू अथवा मेरी दो थन वाली गैया। रोने से यह रिस ही अच्छी, तिल्ली लिल्ली ताता ताता थैया। तब कहता था लोभ न दे अब चंदन खिलौने की रट क्यों। तब कहती थी दूँगी बेटा माँ अब इतनी खटपट क्यों। कह तो झूठ मूठ बहला दूँ पर यह होगी छाया, मुझको भी शैशव में शशि की थी ऐसी ही माया। किंतु प्रसून बनकर प्रसू बनकर अब मैंने तुझको तुझ में उसको तुझ में पाया। पिता बनेगा तभी पाएगा वह धन मन भाया। अम्ब पुत्र ही अच्छा यह मैं झेलूं इतनी झंझट क्यों। पुत्र हुआ तो पिता न होगा यह विरक्ति और नटखट क्यों। अम्ब यह पंछी कौन बोलता है मीठा बड़ा, जिसके प्रवाह में तू डूबती है बहती। बेटा यह चातक है। माँ क्या कहता है यह? पी पी किंतु दूध की तुझे क्या सुध रहती। और यह पंछी कौन बोला वाह कोयल है। माँ क्यों इसकी कूक सी तू हुक सी लग सहती है। कहती उमंग से है मेरे संग संग अहो, कहो कहो किंतु तू कहानी नहीं कहती। नहीं पीऊँगा नहीं पीऊँगा पै हो चाहे पानी, नहीं पिएगा बेटा यदि तू सुन चुका कहानी। तू न कहेगी तो कह लूँगा मैं अपनी मनमानी। सुन राजा वन में रहता था घर रहती थी रानी, और हठी बेटा रटता था नानी नानी नानी। बात काटती है तू अच्छा जाता हूँ मैं मानी। नहीं नहीं बेटा तो आ तूने यह अच्छी हठ है ठानी। सुनकर ही पीना सोना मत नई कहूँ की पुरानी। व्यर्थ गल गया मेरा रसाल मैंने स्वयं नहीं चखा था। माँ चुनकर सौ सौ में इसे पिता बनाने के लिए पिता के लिए बना रखा था। वह जड़ फल सड़ जावे पर चेतन भावना तभी वह तेरी अर्पित हुई उन्हें है। वत्स यही मति यही गति है मेरी। निष्फल दो दो बार गई हार गई माँ हार गई। आगे अब आगे अम्ब जहाँ मैं पीछे चुपचाप वहाँ, खोज फिरी तू कहाँ कहाँ, फिर क्यों फिर कर क्यों न निहार गई, हार गई माँ हार गई। यह पिता की मूर्ति यही मेरे तेरे बीच रही, तू इसकी ही देख वही सुध ही शोध बिसार गई, हार गई माँ हार गई। अब अब की तू छिप देख कहीं पर लेना श्वास नहीं, नहीं श्वास नहीं, पकड़ा दें जो तुझे वहीं, बेटा मैं यह वार गई, हार गई माँ हार गई।
अम्ब तात कब आएँगे? धीरज धर बेटा, हम अवश्य एक दिन उन्हें पाएँगे। मुझे भले ही भूल जाएँ वे, तुझे क्यों न अपनाएँगे। कोई पिता न लाया होगा वह पदार्थ वे लाएँगे। माँ, तब पिता पुत्र हम दोनों संग संग फिर जाएँगे। देना तू पाथेय प्रेम से विचर विचर कर खाएँगे। पर अपने दूने सूने दिन तुझको कैसे भाएँगे। हा राहुल, क्या वैसे दिन भी इस धरती पर धाएँगे? देखूँगी बेटा, मैं जो भी भाग्य तुझे दिखलाएँ मुझे दिखलाएँगे, तो भी तेरे सुख के ऊपर मेरे दुख न छाएँगे। राहुल, अम्ब, मेरी बात कैसे तुझ तक जाती है? बेटा, वह वायु पर बैठकर उड़ आती है। होंगे जहाँ तात क्या न होगा वायु माँ वहाँ। बेटा, जगत प्राण वायु व्यापक नहीं कहाँ। क्यों अप, क्यों अपनी बात वह ले जाता वहाँ नहीं। निज ध्वनि फैल कर लीन होती है यहीं, और उनकी भी वहीं। फिर क्या बढ़ाई है, सबने शरीर शक्ति मित ही की ही पाई है। मन ही के माप से मनुष्य बड़ा छोटा है और अनुपात से उसी के खरा खोटा है। साधन के कारण ही तन की महत्ता है, किंतु शुद्ध मन की निरुद्ध कहाँ सत्ता है। कहते हैं साधन विजन में वे तन से, किंतु सिद्धि लाभ होगा मन से मनन से। देख निज नेत्र कर्ण जा पाते नहीं वहाँ, सूक्ष्म मन किंतु दौड़ा जाता है कहाँ कहाँ। वत्स, यही मन जब निश्चलता पाता है, आकर इसी में सत्य समा जाता है, तो मन ही मुख्य है माँ। बेटा, स्वस्थ देह भी योग्य अधिवासी के लिए योग्य गेह भी। विहग समान यदि अम्ब पंख मैं पंख पाता मैं एक ही उड़ान में तो ऊँचे चढ़ जाता मैं। मंडल बनाकर मैं घूम घूम कर मैं घूमता गगन में, और देख लेता पिता बैठे किस वन में। कहता मैं तात उठो घर चलो अब तो, चौंक कर अम्ब मुझे देखते तब तो। तू कौन है तो नाम बतलाता मैं, और सीधा मार्ग दिखा शीघ्र उन्हें लाता मैं। मेरी बात मानते हैं मान्य पितामह भी, मानते अवश्य न टालते वह भी। किंतु बिना पंख के विचार सब रीते हैं, हाय पक्षियों से भी मनुष्य गए बीते हैं। हम थलवासी जल में से जल में तो तैर जाते हैं, किंतु पक्षियों की भांति उड़ नहीं पाते हैं। मानवों को पंख क्यों विधाता ने नहीं दिए? यशोधरा, पंख पंखों के बिना ही वे उड़े चाहें तो इसलिए। पंखों के बिना ही अम्ब, और नहीं। कैसे? भूल गया?
ओहो, हनुमान उड़े जैसे माँ क्यों कर उड़े हुए भला? बेटा योग बल से। मैं भी योग साधना करूँगा अम्ब कल से। तेरा मुँह पहले बड़ा था अम्ब कह तू। राहुल क्या पूछता है बेटा भला यह तू। रह गया तेरा मुँह छोटा यही यही कह के दादी जी अब भी तो अम्ब रोई रह रह के। राहुल तू कहता है खा चुका हूँ इतना, किंतु मुझे लगता है खाया अभी कितना। बेटा यही बात मेरी और दादी जी की है, होती परितृप्ति कभी जननी की जी की है। रोई किंतु क्या क्यों वे अम्ब? उनके वियोग से वंचित हूँ जिनके बिना मैं राजभोग से। माँ वही तो छोटा मुँह कहने को तेरा है, दैन्य और दर्प जहाँ दोनों का बसेरा है। चाहे मुँह छोटा रहे किंतु बड़ा भोला है, छोटी और खोटी बात वह कब बोला है। और तेरी आँखें तो बड़ी हैं अम्ब तब भी। बेटा तुझे देख परिपूर्ण हैं वे अब भी अम्ब। जब तात यहाँ लौट कर आएँगे और वे भी तेरा मुँह छोटा बतलाएँगे तो मैं सुन उनसे कहूँगा बस इतना, मुँह जितना हो किंतु मानी मन कितना। माँ कहे एक कहानी, बेटा क्या समझ लिया तूने मुझको अपनी नानी? कहती है मुझसे यह चेटी, तू मेरी नानी की बेटी। कह माँ कह लेटी ही लेटी, राजा था या रानी, मात कह एक कहानी। तू है हठी मान धन मेरे, सुन उपवन में बड़े सवेरे, तात भ्रमण करते थे थेरे, जहाँ सुरभि मनमानी, जहाँ सुरभि मनमानी। हाँ माँ यही कहानी। वर्ण वर्ण के फूल खिले थे, झलमल कर हिम बिंदु हिले थे, हल्के झोंके हिले मिले थे, लहराता था पानी, लहराता था पानी। हाँ हाँ यही कहानी। गाते थे खग कलकल स्वर से, सहसा एक हंस ऊपर से गिरा विद्ध होकर खग शर से, हुई पक्ष की हानि, हुई पक्ष की हानि, करुणा भरी कहानी। चौंक उन्होंने उसे उठाया, नया जन्म सा उसने पाया, इतने में आखेटक आया, लक्ष्य सिद्धि की मानी, लक्ष्य सिद्धि की मानी, कोमल कठिन कहानी। मांगा उसने आहत पक्षी, किंतु तात तेरे किंतु थे रक्षी, तब उसने था जो खगभक्षी, हट करने की ठानी, हट करने की ठानी। अब बढ़ चली कहानी। हुआ विवाद सदय निर्दय में, उभय उभय आग्रही थे स्वविषय में। गई बात तब न्यायालय में, सुनी सभी ने जानी, सुनी सभी ने जानी, व्यापक हुई कहानी। राहुल तो निर्णय कर इसका न्याय पक्ष लेता है किसका, कह दे निर्भय जय हो जिसका, सुन ले तेरी, सुन ले तेरी बानी। माँ क्या मेरी बानी, मैं तो सुन रहा कहानी। कोई निरपराध को मारे तो क्यों अन्य उसे कोई उबारे, रक्षक पर भक्षक को बारे, न्याय दया का दानी, न्याय दया का दानी, तूने गुनी कहानी।
सो अपने चंचल, सो अपने चंचल बन सो सो मन मेरे अंचल धन सो। पुष्कर सोता है निजर में, भ्रमर सो रहा पुष्कर में, गुंजन सोया कभी भ्रमर में, सो मेरे गृह गुंजन सो सो मेरे अंचल धन सो। तनिक पार्श्व परिवर्तन कर ले, उस नासा पुट को भी भर ले, उभय पक्ष का तू मन तू हर ले, मेरे व्यथा विनोदन सो सो मेरे अंचल धन सो। रहे मंद ही दीपक माला, तुझे कौन भय कष्ट कसाला, जाग रही है मेरी ज्वाला, सो मेरे आश्वासन सो सो मेरे अंचल धन सो। ऊपर तारे झलक रहे हैं, गोखों से लग लग ललक रहे हैं, नीचे मोती ढलक रहे हैं, मेरे अपलक दर्शन सो सो मेरे अंचल धन सो। तेरी सांसों का सुस्पंदन, मेरे तप्त हृदय का चंदन सो, मैं कर लूँगी जी भर क्रंदन सो, उनके कुल नंदन सो सो मेरे अंचल धन सो। खेले मंद पवन अलकों से, पोछूं मैं उनको पलकों से, छदरद की छवि की छलकों से, पुलक पूर्ण शिशु यौवन सो सो मेरे अंचल धन सो। राशि की अंधेरी जनविके जबनिके मैं चुप चेतना जब सो रही, नेपथ्य में तेरे न जाने कैसी सज्जा हो रही। मेरी नियति नक्षत्र मैंने बीज अब भी बो रही, मैं भार फल की भावना का व्यर्थ व्यर्थ ही क्यों ढो रही। भर हर्ष में भी शोक में भी अश्रु सुसंस्कृति रो रही, सुख दुख दोनों दृष्टियों से दृष्टि विसृष्टि सुध बुध खो रही। मैं जागती हूँ और अपनी दृष्टि अब भी धो रही, खेला सा गई जो मुझे वेला रहे जो चली रही। उलट पड़ा यह दिवा दिव रत्नाकर, पानी नीचे ढलक रहा में ढलक बहा, तारक रत्न हरि में रत्न हार सखी, उसके खुले हृदय पर झलक रहा। निर्दय है सदैव हृदय वह, मैंने उसे ललक कहा। हंस बोला ग्रह चक्र देख लो, पर न उठे यह पलक हा। पवन तो शीतल मंद सुगंध, इधर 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 किधर आ भटक रहा है, उधर उधर जो अंध, तेरा भार सहे न सहे ये मेरे अबल स्कंध, किंतु बिगाड़ न दें ये साँसें तेरा बना प्रबंध। मेरे फूल रहो तुम फूले, तुम्हें झुलाता रहे समी, समीरन झोंटे देकर झूले। तुम उदार दानी हो घर की दशा सहज ही भूले, क्षमा कभी यह उष्ण पानी भी भूल तुम्हें यदि छू ले। प्रकट कर गई धन्य रसराग तू, पौ फट कर भी पौ फट कर भी निरुपाय, भरे हैं भीतर आ भीतर आग तू री छाती फट नहाए। यह प्रभात या रात है घोर तिमिर के साथ, नाथ कहाँ हो हाय तुम मैं अदृष्ट के हाथ। नहीं सुधा निधि को भी छोड़ा, कल कर लूँ कल करूँ ने घर अंबर सारा सार निचोड़ा।
टपक पड़ा कुछ इधर उधर से अमृत वहाँ से थोड़ा, दूब फूल पत्तों ने पुट में बूंद बूंद कर जोड़ा। मेरे जीवन के रस तूने यदि मुझसे मुँह मोड़ा, तो कह किस तृष्णा के माथे से वह अपना घट फोड़ा। मेरी नैन मालिके मेरा माना तूने बंधन तोड़ा, पर तेरा मोती न बने हा प्रिय हाथ के पत्थर का रोड़ा। अब क्या रखा है रोने में इंदु कले दिन काट सुन के किसी कोने में, तेरा चंद्रहार वह टूटा किसने हाय क्या घर लूटा। अर्णव सा दर्पण भी छूटा खोना ही खोने में, अब क्या रखा है रोने में। सृष्टि किंतु सोते से जागी, तपे तप तपे तपस्वी रत में रत हूँ रागी। सभी लोग संग्रह के भागी, उगना भी भोगने में उगना भी बोने में, अब क्या रखा है रोने में। वेला फिर भी तुझे भरेगी, संचय करके व्यय न करेगी, अमृत पिए है तू न मरेगी, सब होगा होने में, अब क्या रखा है रोने में। सफल अस्त तेरा आली, घिरे बीच यदि घनाली, जागे एक नई ही लाली, तपे खरे सोने में, अब क्या रखा है रोने में। तो कुल मिला के ये यशोधरा कविता का अंतिम पाठ्यांश था और इसके माध्यम से हमने देखा कि यशोधरा और राहुल माता पिता और पुत्र में जो एक वार्तालाप होती है, उस वार्तालाप को बड़े खूबसूरती से मैथिली शरण गुप्त ने दर्शाया है। कल हम इस कविता की व्याख्या करेंगे, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।